आज मैं आपको सोमवार व्रत की कथा सुनाऊँगी। कथा प्रारंभ। एक साहूकार था, जिसके घर धन आदि किसी प्रकार की कमी नहीं थी, परंतु उसको कोई पुत्र नहीं था। वह इसी चिंता में रात दिन रहता था। वह पुत्र की कामना के लिए प्रति सोमवार को शिवजी का व्रत और पूजन किया करता था तथा सायकाल को शिव मंदिर में जाकर शिवजी के श्री विग्रह के सामने दीपक जलाया करता था। उसके इसी भक्ति भाव को देखकर एक समय श्री पार्वती जी ने शिवजी से कहा कि महाराज, यह साहूकार आपको अनंत भक्त है और सदैव आपका व्रत और पूजन बड़ी श्रद्धा के साथ करता है। इसकी मनोकामना पूर्ण करनी चाहिए। शिव जी ने कहा, हे पार्वती, यह संसार कर्म क्षेत्र है। इस संसार में जो जैसा कर्म करता है, वैसा ही फल भोगता है। पार्वती जी ने अत्यंत आग्रह के साथ कहा, महाराज, यह आपका अनंत भक्त है और इसका दुख आपको अवश्य दूर करना चाहिए। शिवजी महाराज कहने लगे, हे पार्वती, इसके भाग्य में पुत्र न होने पर भी मैं इसको पुत्र की प्राप्ति का वर देता हूँ, परंतु यह पुत्र केवल बारह वर्ष तक जीवित रहेगा, इसके पश्चात वह मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा। इससे अधिक मैं और कुछ इसके लिए नहीं कर सकता। ये सब बातें साहूकार सुन रहा था, जिससे उसको न कुछ प्रसन्नता हुई, न कुछ दुख हुआ। वह पहले जैसे ही शिवजी महाराज का व्रत और पूजन करता रहा। कुछ काल व्यतीत हो जाने पर साहूकार की स्त्री गर्भवती हुई और दसवें महीने में उसके गर्भ से अति सुंदर पुत्र की प्राप्ति हुई। साहूकार के घर में खुशी मनाई गई, परंतु साहूकार को उसकी केवल बारह वर्ष की आयु जानकर अधिक प्रसन्नता निकट नहीं हुई, प्रकट नहीं हुई। जब वह बालक ग्यारह वर्ष की आयु हो गई, उस बालक की माता ने उसके पिता से विवाह आदि के लिए कहा तो वह साहूकार कहने लगा कि अभी मैं इसका विवाह नहीं करूँगा, अपने पुत्र को काशी जी पढ़ने के लिए भेजूँगा। फिर साहूकार ने अपने साले अर्थात बालक के मामा को उसके बहुत साधन देकर कहा, तुम इस बालक को काशी जी पढ़ने के लिए ले जाओ और रास्ते में जिस स्थान पर भी जाओ यज्ञ करते और ब्राह्मणों को भोजन कराते जाओ। वे दोनों मामा भांजे यज्ञ करते और ब्राह्मणों को भोजन कराते जा रहे थे। रास्ते में उनको एक शहर पड़ा। उस शहर में राजा की कन्या का विवाह था और दूसरे राजा लड़का जो विवाह कराने के लिए बारात लेकर आया था, वह एक आंख से काना था। उसके पिता को इस बात की बड़ी चिंता थी कि कहीं वर को देख कन्या के माता पिता विवाह में किसी प्रकार की अड़चन पैदा न कर दे। इस प्रकार जब उसने अति सुंदर सेठ के लड़के को देखा तो मन में विचार किया, क्यों न दरवाजे के समय इस लड़के के वर का काम चलाया जाए। ऐसा विचार कर वर के पिता उस लड़के के मामा से बात की तो वे राजी हो गए। फिर उस लड़के ने वर के कपड़े पहने और घोड़ी पर चढ़ा दरवाजे तक गए और सब कार्य प्रसन्नता से पूर्ण हो गया। फिर वर के पिता ने सोचा कि यदि विवाह कार्य भी इसी लड़के से करा लिया जाए तो क्या बुराई है। ऐसा विचार कर लड़के को उसके मामा से कहा, यदि आप फेरों और कन्यादान का काम भी करा दे तो आपकी बड़ी ही कृपा होगी। मैं इसके बदले में आपको बहुत सा धन दूँगा। उन्होंने स्वीकार कर लिया और विवाह का कार्य भी अच्छी तरह से संपन्न हो गया। परंतु जिस समय लड़का जाने लगा तो उसने राजा राजकुमारी की चुंदरी के पल्ले पर लिख दिया कि तेरा विवाह मेरे साथ हुआ है, परंतु जिस राजकुमार के साथ तुमको भेजेंगे वह एक आंख से काना है और मैं काशी जी पढ़ने के लिए जा रहा हूँ। लड़के के जाने के पश्चात राजकुमारी ने जब अपनी चुंदरी पर ऐसा लिखा देखा तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया और कहा कि मेरा यह पति नहीं है, मैं, मेरा विवाह इसके साथ नहीं हुआ, वह तो काशी जी पढ़ने के लिए गया है। राजकुमार के माता पिता अपनी कन्या को विदा नहीं किया और बारात वापस चली गई। इधर सेठ का लड़का और उसके मामा काशी जी पहुँच गए। वहाँ उन्होंने यज्ञ और लड़के ने पढ़ना शुरू कर दिया। जब लड़के की आयु बारह वर्ष की हो गई, उस दिन उन्होंने यज्ञ रचा था। लड़के के मामा, लड़के ने मामा, अपने मामा से कहा, मामा जी, आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। मामा ने कहा, अंदर जाकर सो जाओ। लड़का अंदर जाकर सो गया। थोड़ी देर में उसके प्राण निकल गए। जब मामा ने आकर देखा तो वह मुर्दा पड़ा था। उसको बड़ा दुख हुआ। उसने सोचा कि अगर मैं अभी रोना पीटना मचा दूँगा तो यह अधूरा रह जाएगा। अतः उसने जल्दी से यज्ञ का कार्य समाप्त कर ब्राह्मणों को जाने के बाद रोना पीटना आरंभ कर दिया। सुयोगवश उसी समय शिव और पार्वती उधर से जा रहे थे। जब उन्होंने ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ सुनी तो पार्वती जी ने कहा, महाराज, कोई दुखिया रो रहा है, वह बहुत कष्ट में है। जब शिव पार्वती पास जाकर देखा तो वह वही लड़का मुर्दा पड़ा था। पार्वती जी ने कहा, महाराज, यह तो वही सेठ का लड़का है जो आपके वरदान से पैदा हुआ है। शिव जी कहने लगा, हे पार्वती, इसकी आयु इतनी ही थी, सो भोग चुका है। तब पार्वती जी ने कहा, हे महाराज, इस बालक की और आयु दो नहीं तो इसके माता पिता भी तड़प तड़प कर मर जाएँगे। पार्वती जी को बार बार आग्रह करने पर शिवजी ने उसको जीवन वरदान दिया और शिवजी महाराज की कृपा से लड़का जीवित हो उठा। शिव पार्वती कैलाश चले गए। जब वह लड़का और मामा उसी प्रकार यज्ञ कराते तथा ब्राह्मणों को भोजन कराते अपने घर और चल पड़े, रास्ते में उसी शहर में आए जहाँ उसका विवाह हुआ था। वहाँ पर आकर उन्होंने यज्ञ आरंभ कर दिया। तो उस लड़के के ससुर ने उसको पहचान लिया और कहा, अपने महल में ले जाकर उसकी बड़ी खातिर की और बहुत दास दासियों सहित आदर पूर्वक लड़की और जमाई को विदा किया। जब वे अपने शहर के निकट आए तो मामा ने कहा, मैं पहले तुम्हारे घर जाकर खबर कराता हूँ। जब उस लड़के को मामा घर पहुँचा तो लड़के के माता पिता घर की छत पर बैठे और यह प्रण कर रखा था कि यदि हमारा पुत्र सुकुल छह सुकल लौट आया तो हम राज़ी खुशी नीचे आ जाएँगे, नहीं तो छत से गिरकर अपने प्राण दे देंगे। इतने में उस लड़के के मामा ने आकर कहा कि आपका पुत्र आ गया है। उनको विश्वास नहीं हुआ। उसके मामा ने शपथ पूर्वक कहा कि आपका पुत्र अपनी स्त्री के साथ बहुत साधन लेकर आया है। सेठ ने आनंद के साथ उसका स्वागत किया और बड़ी प्रसन्नता के साथ रहने लगे। इसी प्रकार से जो कोई सोमवार का व्रत को धारण करता है अथवा इसकी कथा को पढ़ता और सुनता है, उसकी समस्त कम मनोकामना पूर्ण होती है। बोलो शंकर भगवान की जय हो।
आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपना ढेर सारा प्यार बनाए रखें। धन्यवाद।